हेलो एवरीवन, तो जी कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि बढ़िया होंगे। तो जी आज के ब्लॉग की स्टार्टिंग हम कर रहे हैं इवनिंग के टाइम से। एंड अभी बजा हुआ है शाम का पाँच और जस्ट ना मैं अभी सो के उठी हुई हूँ। लगभग पाँच दस मिनट हो रखे होंगे। मैं उठ तो गई थी बट ये था कि हाँ एक आलस ऐसा आता है ना कि उठने का मन बिल्कुल भी नहीं करता है। और दूसरी बात ये भी है कि मैंने कहा काफ़ी दिनों से हमने अपना जो इवनिंग का रूटीन है वो शेयर नहीं किया था, तो आज आपको दिखाती हूँ कि इवनिंग में हमारे क्या-क्या से काम होते हैं। तो सबसे पहले देखिए बच्चे जा चुके हैं खेलने के लिए और मैं यहाँ पे अभी बस उठ ही रही हूँ। और उठने के बाद देखती हूँ थोड़ा सा पानी पीती हूँ, क्योंकि क्या होता है ना कि दिन में हम खाना खाने के बाद जब रेस्ट करते हैं ना, उसका उठने के बाद ऑटोमेटिक पानी की प्यास लग ही जाती है। तो मैंने सोचा कि अभी आप लोगों के साथ भी आज मैं अपना Evening routine को शेयर करती हूँ। तो किचन में चलते हैं, उसके बाद फिर वही कि हमें आज डिनर में क्या बनाना है उसके बारे में सोचते हैं। और बहुत सारे कपड़े हैं ना जो पूरे के पूरे उठा रखे हैं, उनको फोल्ड करना है। तो मैं आपको दिखाती हूँ, पूरे कपड़े आप देख सकते हैं बेड में पड़े हुए हैं। और यहाँ पे से बहुत अच्छी सी धूप अभी आ रही है। जब सनसेट का टाइम होता है ना तो उस टाइम पे यहाँ पे धूप बहुत अच्छी आती है। और सारी लाइटें अभी बंद हैं तो थोड़ा सा अंधेरा यहाँ पे हो रहा है। अभी हम पहुँच चुके हैं किचन में। तो सबसे पहले तो देखते हैं कि आज सब्जी क्या बनाएंगे। वैसे मैंने सोचा है कि आज हम शिमला मिर्ची की सब्जी बनाएंगे। एंड कल है महाशिवरात्रि, तो उसके लिए कुछ बहुत बेर यहाँ पे लेके आए हैं। और कुछ बहुत जो शिव जी भगवान के शिवलिंग में चढ़ता है ना, जो अभी मुझे याद भी नहीं, एक तो बेर है इसमें और फूल पत्तियाँ जो भी चढ़ता है वो सब, तो वो लेके आ रखे हैं। इनको अच्छे से धो के अच्छे से रखेंगे। और सबसे पहले अभी स्टार्ट करते हैं सब्जी काटना। तो आज कैप्सिकम और आलू की सब्जी बनाएंगे, तो आप लोग बने रहिए मेरे साथ। तो जी कर लेते हैं इवनिंग का रूटीन स्टार्ट। तो सबसे पहले तैयारी करते हैं सब्जी बनाने की। तो यहाँ पे आज शिमला मिर्ची और आलू की मैं सब्जी बनाऊंगी। और शिमला मिर्ची काटने का ना सबका अलग-अलग तरीका होता है और मैं इस तरीके से शिमला मिर्ची काटती हूँ। पहले जब मैं उसे गोलाई से काटती हूँ और सारे जो बीज होते हैं ना उसको निकाल लेती हूँ, वरना क्या होता है ना कि सब्जी में पूरे बीज ऊपर को आते हैं और बच्चे वैसे भी नहीं खाना पसंद करते क्यों मिर्ची होगी करके। तो और वैसे भी जो बीज होते हैं ना इसके उन्हें नहीं खाना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने फटाफट से शिमला मिर्च कट कर ली और आलू कट कर लिए थे। Then अच्छे से इसको वॉश कर लिया, साफ से इसको धो लिया था। और धोने के बाद फटाफट से बनाएंगे सब्जी। तो जैसे कि कल है महाशिवरात्रि, तो आज हम लोग ना लहसुन और प्याज का यूज़ नहीं करेंगे। तो जब भी कोई व्रत या कुछ फास्ट होता है ना, या मंदिरों में हमें जाना होता है, तो उस टाइम पे एक दिन पहले वन नाइट को हम लोग नहीं यूज़ करते लहसुन और प्याज। तो कल हम लोगों का महाशिवरात्रि का फास्ट होगा, तो यहाँ पे मैंने नॉर्मली देखिए जीरे का तड़का यहाँ पे लगा दिया। तो जीरा का मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया है। उसके बाद ना जो मेरा टमाटर है उसको मैंने अच्छे से उसकी प्यूरी बना ली थी। जब भी आप जीरे को ऐड करते हैं ना तो टमाटर की प्यूरी बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उससे क्या होता है ना कि सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है और बिल्कुल भी लगता नहीं है कि हमने लहसुन प्याज नहीं डाल रखा है। तो नॉर्मली और दिन की तरह मैं अपने वही रेगुलर मसाले इसमें यूज़ करूँगी, बट हाँ आज मैं इसमें थोड़ी सी कश्मीरी मिर्ची ऐड कर लूँगी ताकि जो सब्ज़ी का कलर और भी अच्छा आ जाए और बच्चे अच्छे से खा लें। तो यहाँ पे देखिए फटाफट से मसाले सारे पक चुके हैं और मसाले पक जाते हैं इसका अंदाज़ा हमें तब आता है जब मसाले ना तेल छोड़ना स्टार्ट कर देते हैं। उस समय हमें लगता है कि हाँ अब हमारे मसाले अच्छे से पक चुके हैं। तो अब अब सब्जी जो है ना उसको इसमें ऐड कर लेंगे और अच्छे से उसको भी भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं कैप्सिकम और आलू जो मैंने कट करके रखे हुए थे सारे के सारे मैंने कढ़ाई में डाल दिए हैं और अब फटाफट से इसको अच्छे से रोस्ट कर लेते हैं हल्का सा। देन उसके बाद इसको कवर अप करेंगे और कवर अप करने के बाद इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। तो सब्जी अगर चढ़ा लो ना उसके बाद और काम होते रहते हैं और सब्जी भी बनती रहती है। तो शाम का टाइम था, हमें बाहर भी, भी जाना था, तो मैंने कहा पहले सब्जी डाल लेती हूँ, उसके बाद जाके फटाफट से कपड़े फोल्ड कर लेती हूँ। जैसे कि मैंने आपको दिखाया था कि बहुत सारे कपड़े बिखरे हुए थे और यहाँ पे देखिए कपड़े मैं फटाफट से जितने भी थे फोल्ड कर लूँगी। एक्चुअल में क्या हुआ ना कि आज ना तीन बार मैंने कपड़े वॉश किए, मतलब फर्स्ट में एक बार धोए, फिर दोबारा, फिर तिबारा, तो कपड़े काफ़ी ज़्यादा हो चुके थे और कुछ बहुत न्यू ड्रेसें थी, कुछ बहुत पुरानी सी थी और कुछ बहुत रेगुलर यूज़ वाली थी। तो इनको अच्छे से तह करूँगी और उसके बाद सबको अपनी अपनी जगह में रखूँगी। बट ये था कि मुझे नीचे भी जाना है, थोड़ा सा अपना जो मूड होता है ना वो फ्रेश हो जाता है, दोस्तों के साथ जाओ, थोड़ी सी बातें करो। तो इसलिए मैं फटाफट से सारे के सारे काम करने लग गई थी। एंड आटा मेरा जो है वो था गुदा हुआ, तो आटा मैंने नहीं गूदा। देन आटा बाद में जब मैं नीचे से आऊँगी तो फटाफट से रोटी बना के बच्चों को खिला लूँगी। तो यहाँ पे देखिए जितने भी कपड़े हैं उसको फटाफट से करते हैं फोल्ड, फिर चलते हैं नीचे की ओर। बट हुआ ये कि जैसे कपड़े आधे फोल्ड किए थे, भावना आ चुकी थी, फिर मैंने कहा चलो हम चलते ही हैं, तो मैं वहाँ चले गई थी नीचे। फिर वहाँ से आई, देन उसके बाद हमने फटाफट से रोटी बनाई, खाना खा लिया था। तो अभी जो मैं शूट कर रही हूँ ना खाना खाने के बाद की वीडियोज़ है। तो यहाँ पे देखिए खाना खा लिया, मिल्क मेरा गर्म हो चुका था। अब कुछ बहुत बर्तन थे जो मुझे वॉश करने थे। नॉर्मली हम लोगों के ना खाए हुए जो रोटी सब्जी के बर्तन हैं वो जो थे वो वॉश करने थे। तो फटाफट मैंने कहा लगे हाथ इसको वॉश कर लेती हूँ, क्योंकि मॉर्निंग में एकदम थोड़ा साफ़ सुथरा हो तो अच्छा लगता है। और दूसरी बात है फिर कल मॉर्निंग में फास्ट भी होगा। तो मैंने नाइट को ही जितने बर्तन थे थोड़े बहुत वो सारे के सारे वॉश कर लिए थे।
और आदि अथर्व जा चुके हैं अपने बेड में, क्योंकि ना आज दिन के टाइम पे वो नहीं सोए थे, तो इसलिए मैंने बोला तुम लोग सो, हम लोग अभी आते हैं। सिरोला जी टीवी देख रहे थे। तो यहाँ पे देखिए मेरे सारे बर्तन फटाफट से धुल चुके थे। देन उसके बाद जो था मेरा थर्मस वो बिल्कुल खाली था, तो मुझे उसमें गर्म पानी भी भरना था। नाइट के टाइम पे सिरोला जी को गर्म पानी चाहिए होता है, तो हमेशा हम लोग स्पेशली विंटर के टाइम पे ये पानी भर के रखते हैं। बट अभी थोड़ा टाइम है समर आने का, तो अभी यूज़ कर रहे हैं हम अभी भी गर्म पानी। तो उसके बाद याद आया कि जो डस्टबिन में है उसमें पन्नी नहीं लगा रखी है। तो देखिए छोटे-छोटे काम है ना, पता नहीं चलता, बट होते बहुत सारे हैं। तो फटाफट से डस्टबिन में पन्नी लगाई और उसके बाद मैंने सारे के सारा जितना भी कूड़ा था वो डस्टबिन में डाल दिया था। कपड़े तो आधे फोल्ड करके चले गई थी, बट उन कपड़ों को ऑर्गेनाइज नहीं किया हुआ था। फिर नाइट को फटाफट से खाना खाया, बच्चों को सोने के लिए भेजा। तो मैंने कहा अब इन कपड़ों को ऑर्गेनाइज कर लेती हूँ जितने भी बचे हुए, तो सब कपड़ों को उनकी जगह पे रख लूँगी। और जो कपड़े मॉर्निंग के लिए चाहिए, मतलब मॉर्निंग में बच्चे शावर लेंगे उसके बाद जो कपड़े पहनेंगे ना, वो कपड़े ना मैं एक दिन पहले ही साइड पे रख लेती हूँ, ताकि बच्चों को कोई टेंशन ना हो ढूंढने में। तो उन कपड़ों को साइड करूँगी, बाकी सिरोला जी के कपड़े साइड करूँगी और अपने और बच्चों के सारे कपड़े मैं रख के आ जाऊँगी। तो देखिए पूरा जो मेरा बेड है कपड़ों से एकदम भर रखा है। और अभी ना आज मैंने सोचा है कि मुझे अपने कंबल भी वॉश करने हैं। मैं सोच रही हूँ कि अभी इन कंबलों को वॉश करके रख लेती हूँ। तो नॉर्मली एक दिन में एक ही कंबल वॉश होगा, क्योंकि मैं मशीन में यूज़ करूँगी इसको डाल के। मशीन से क्या होता है कि मशीन पूरा अच्छे से घूम लेती है, तो जो कपड़े हैं ना वो काफ़ी अच्छे से सूख भी जाते हैं। तो देखिए अभी फटाफट से इन कपड़ों को रखती हूँ, देन उसके बाद मैं जो कंबल है उसको अच्छे से वॉश करने के लिए मशीन में डाल दूँगी। तो नाइट का टाइम था, नाइट के दस बज चुका था, बच्चे सो चुके थे। अथर्व तो सो गया था बट आदि अभी नहीं सोया था, वो क्यूब में लगा हुआ था। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो वॉशिंग मशीन है ना उसमें पूरा का पूरा जो कंबल है वो इसमें मैंने डालनी है। एंड कंबल डालने के बाद हल्का सा सर्फ यूज़ करके इसको अच्छे से घुमा लूँगी। हालांकि उतना तो नहीं घूमता है, बट ये कि हाँ हाथ से अच्छा मशीन में हो जाता है, थोड़ा बहुत साफ़ हो जाता है और गंदगी सारी निकल जाती है। तो यहाँ पे देखिए मैंने पूरा कंबल मशीन में डाल दिया था और पाँच मिनट बाद ज़्यादा नहीं, इसको बस पाँच से दस मिनट ही मैं घुमाऊंगी, क्योंकि ज़्यादा वेट ना मशीन भी नहीं सहन कर सकती, क्योंकि कंबल जब पानी कंबल में जाता है तो काफ़ी ज़्यादा भारी हो जाता है और मुझसे तो बिल्कुल भी हिलाया भी नहीं जा रहा था। एंड उसी टाइम पे क्या हुआ ना, मेरा जो सर्फ है वो ख़त्म हो गया था। तो मैंने फटाफट से सर्फ को ना जल्दीबाजी में फटाफट से अपने हाथ से ही खोला और उसके बाद जितने भी कंटेनर थे उनमें मैंने सर्फ को भर लिया था। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं अभी सारे के सारे कंटेनर भर रही हूँ, देन उसके बाद जाके और ये जो मशीन है वो स्टार्ट कर देंगे। तो मैंने सारे कपड़े यहाँ पे डाल दिए थे, स्पेशली जो कंबल था। देन उसके बाद मैंने हल्का सा उसको हाथ से थोड़ा सा ऐसे किया था ताकि और भी साफ़ हो जाए। और आप देख सकते हैं कितनी गंदगी इसमें से निकल रही है।
तो इसको एक बार वॉश किया, फिर दूसरे बार मैंने कम से कम तीन बार इसको वॉश किया था। फर्स्ट बार तो मैंने सर्फ डाल के किया था नॉर्मल में, फिर मैंने ऐसे ही इसको वॉश कर रखा था। फिर उसके बाद देखा कि मशीन चल रही थी, बट अथर्व और आदि में से अथर्व सो चुका था, आदि नहीं सोया था, तो मुझे लगा अथर्व कहीं गिर ना जाए। तो पहले मैंने अथर्व को उठाया और उसको अच्छे से सुलाया बेड में, क्योंकि अथर्व ना एक कोने में सो रखा था और होता ना कि बच्चों को बच्चे का गिरने का थोड़ा सा डर भी लग ही जाता है। तो यहाँ पे उसको सुलाऊंगी, देन उसके बाद अगेन जाऊंगी वॉशर पॉइंट में, देखती हूँ कैसा होता है, मेरे जो कंबल हैं कितने अच्छे से धुल रहे हैं। फिर उसके बाद ना मैंने अथर्व को अच्छे से सुला लिया था और मैं गई वॉशिंग पॉइंट में, लेकिन मेरे बस की बिल्कुल भी नहीं थी क्योंकि जो कंबल थे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे भारी हो रहे थे। फिर मैंने सिरोला जी को वहाँ पे भेजा और सिरोला जी ने सारे कंबल, सारा कंबल उठा के उसको साइड में कर लिया था। तो आज का ब्लॉग बस इतना सा ही था।